हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। वास्तुशास्त्र की माने तो मानव जीवन की जिंदगी के हर पल के साथ वास्तु जुड़ा हुआ है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति अपने जीवन में वास्तु का उपयोग नहीं करता उसके जीवन में कई तरह की समस्या पैदा होती हैं। यूँ भी कह सकते हैं कि अगर वास्तु के नियमों का ध्यान ना रखा जाए तो हर किसी को इसके दुष्प्रभाव प्राप्त होते हैं। यही कारण है कि प्राचीन समय में लोग वास्तु के मद्देनज़र ही कार्य करते थे, जिसका परिणाम यह होता था कि उनके जीवन में केवल खुशहाली ही खुशहाली होती थी। परंतु बात करें आज के समय की तो लोग वास्तुशास्त्र व इसके नियमों को नज़रअंदाज करने लगे हैं। इसी वजह से उनके जीवन में हर रोज़ नई समस्या जन्म लेती है। इसलिए कहा जाता है कि कोई भी व्यक्ति चाहे कितना भी मॉडर्न हो जाए, अपनी संस्कृति, अपने सिद्धांतों को कभी नहीं भूलना चाहिए। इन सिद्धांतों में वास्तुशास्त्र के सिद्धांत भी शामिल हैं, जिन्हें न करने वाले व्यक्ति अपने जीवन में सुख नहीं दुख पाते हैं। तो आज हम आपको वास्तुशास्त्र के बारे में बताए गए Door Bell के सिद्धांत व नियम के बारे में बताते हैं। आप में से लगभग लोगों के घरों में Door Bell लगी होगी, जिससे हमें अपने घर में आने वाले मेहमान आदि की दस्तक का पता लगता है। आजकल के समय में लोग अलग-अलग प्रकार की साउंड वाली बेल लगाते हैं, जिनसे कई बेहद आकर्षित होती हैं। कुछ लोग अपने घर की Door Bell में कोई मंत्र भरवाते हैं तो कुछ लोग गाने आदि भरवाते हैं। घर की Door Bell को हम बेहद आम मानते हैं, परंतु ऐसा नहीं है। वास्तुशास्त्र के अनुसार मानव जीवन में हर प्रकार की ध्वनि अपना असर छोड़ती है, फिर चाहे वो मधुर हो या अजीबोगरीब। हर ध्वनि अपना असर छोड़ती है। मधुर ध्वनि जहां हम पर सकारात्मक प्रभाव डालते हों तो वहीं कुछ साउंड जातक और नकारात्मक असर डालते हैं। इतना ही नहीं, वास्तुशास्त्र के अनुसार तो घर की Door Bell में तो जीवन में वास्तु दोष तक पैदा कर देती है। जी हाँ, आज हम आपको Door Bell से जुड़े उपाय बताने जा रहे हैं। वास्तु में Door Bell को लगाना बेहद ज़रूरी होता है, इसलिए इसे वास्तु के अनुसार ही लगाना चाहिए। वास्तु विशेषज्ञ बताते हैं कि इसे हमेशा मेन डोर पर लगी नेम प्लेट के ऊपर लगाना चाहिए। वास्तु में बताया गया है कि Door Bell को केवल पाँच फीट की ऊंचाई पर लगाना चाहिए। वास्तु में बताया गया है कि अगर बेल ऐसी है जो कानों को चुभे, उसे नकारात्मक ऊर्जा पैदा होती है तथा घर में अशांति फैलती है। इसलिए हमेशा मधुर आवाज़ वाली Door Bell को अपने घर पर लगाना चाहिए, ताकि जब भी कानों में पड़े तो आनंद और सुख की प्राप्ति हो। बताया जाता है कि Door Bell कभी भी दक्षिण पश्चिम दिशा में नहीं लगानी चाहिए। इस दिशा में इसका होना अच्छा नहीं माना जाता। जो लोग कोई आध्यात्मिक Door Bell लगाते हैं उनके घर में हमेशा शांति रहती है तथा घर के सदस्यों का मन शांत रहता है। बता दें कि मंत्र उच्चारण वाली Door Bell दक्षिण पूर्वी दीवार पर लगानी शुभ मानी जाती है। इसके अलावा चिड़िया की आवाज़ वाली Door Bell को उत्तर पश्चिम दीवार पर लगाने से घर परिवार में सकारात्मकता का वास होता है। तो दोस्तों, आप जान रहे थे कि Door Bell कहाँ लगानी चाहिए। यह जानकारी आपको कैसी लगी, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार है। आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। हरे कृष्णा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।